Goenkans, आज की हिंदी की कक्षा में हम नवीन हिंदी व्यवहारिक व्याकरण तथा रचना भाग पाँच से पाठ चार संज्ञा के विकार, लिंग, वचन और कारक पढ़ेंगे। पृष्ठ संख्या 21 से। संज्ञा के बारे में और संज्ञा के प्रकार के बारे में हम कक्षा चार में पढ़ चुके हैं। कक्षा पाँच में हम संज्ञा के विकार, लिंग, वचन और कारक आपको बताएंगे। शब्द के दो भेद होते हैं, विकारी और अविकारी। विकारी शब्द किसे कहते हैं? वह शब्द जिसमें किन्हीं कारणों से परिवर्तन आ जाता है, यानी बदलाव आ जाता है, उनका रूप बदल जाता है। अविकारी शब्द वह शब्द हैं जिनका रूप सदा एक सा रहता, यानी उनके रूप में कोई परिवर्तन नहीं आता। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया अविकारी शब्द हैं। इनमें लिंग, वचन, कारक के कारण विकार बदल जाता है। सबसे पहले हम इसमें लिंग के बारे में पढ़ेंगे। लिंग यानी जेंडर। शब्द के जिस रूप से किसी संज्ञा के स्त्री या पुरुष जाति के होने का पता चलता है उसे लिंग कहते हैं। हिंदी भाषा में लिंग के दो भेद होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। आप क्या समझे? शब्द के जिस रूप से आपको ये ज्ञात हो कि यहाँ पर जो बात हो रही है वो स्त्री जाति की हो रही है या पुरुष जाति की हो रही है, मैस्कुलाइन या फेमिनाइन। सबसे पहले हम पुल्लिंग के बारे में पढ़ेंगे। संज्ञा शब्द के जिस रूप से पुरुष जाति का बोध हो उसे पुल्लिंग कहते हैं। जैसे पिता, राजा, बच्चा, छात्र, मोर आदि। स्त्रीलिंग संज्ञा शब्द के जिस रूप से स्त्री जाति का बोध होता हो उसे स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे मोरनी, रानी, बच्ची, छात्रा, लड़की आदि। अब निर्जीव वस्तुओं को भी उनके आकार, वजन और गुण के आकार पर पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में बांटा गया है। निर्जीव वस्तुएं आप जानते हैं, जीवित वस्तुएं आप जानते हैं। जैसे पुल्लिंग शब्द निर्जीव में क्या आएंगे? गांव है, घड़ा है, पत्थर है, पहाड़ है, फूल है, बादल है, रस्सा है, मकान, मैदान, रास्ता, शहर, सागर, जूता, डिब्बा आदि। स्त्रीलिंग जाति में कौन से शब्द आएंगे? कपड़े, जैसे आपका सूट है, साड़ी है, घड़ी है, डाली है, दवात है, स्याही दवात, धरती, नदी, पहाड़ी, जूती, डिबिया, मटकी, सड़क, सुई, पतीली, रस्सी आदि। ये सभी हमें स्त्री जाति में आते हैं।
जिन शब्दों के अंत में आ, आओ, प, क तत्व आते हैं वह पुल्लिंग होते हैं। लिंग पहचान के कुछ सामान्य नियम। पुल्लिंग शब्दों की पहचान आप किस तरह से करेंगे? कुछ शब्द प्राय पुल्लिंग होते हैं, जैसे देशों के नाम भारत, चीन, अमेरिका, फ्रांस, ये पुल्लिंग में आते हैं। पेड़ों के नाम आम, केला, संतरा, अमरूद पुल्लिंग में आते हैं। इमली का पेड़ होगा वो स्त्रीलिंग में आएगा। पर्वतों के नाम हिमालय, कंचनजंगा, एवरेस्ट आदि, ये सारे हमारे पर्वतों के नाम भी पुल्लिंग में आएंगे। ग्रहों के नाम मंगल, सूर्य, चंद्र, राहु, केतु, शनि, बुध आदि, ये सारे हमारे जितने भी होते हैं ये ग्रहों के नाम भी हमें पुल्लिंग में आते हैं। पृथ्वी स्त्रीलिंग में आती है। दिनों के नाम सोमवार, मंगलवार, बुधवार, वीरवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, ये सारे दिनों के नाम हमारे पुल्लिंग जाति में आते हैं। महीनों के नाम फरवरी, मार्च, चैत्र, बैशाख आदि, ये सब हमारे पुल्लिंग में आते हैं। जनवरी, मई और जुलाई स्त्रीलिंग में आएंगे। सागर के नाम हिंद महासागर, प्रशांत महासागर। हमारे शरीर के अंग हैं जैसे बाल है, सिर है, कान है, गाल, होठ आदि सारे हमारे पुल्लिंग में आते हैं। भाववाचक संज्ञा भी कुछ इस तरह से हैं, जैसे प्रेम है, बुढ़ापा है, क्रोध है, आनंद है, दुख यानी खुशी है, गम है, ये जितना भी है ये सारे हमारे पुल्लिंग में आएंगे। धातुओं के नाम होते हैं तांबा, लोहा, सोना, रांगा इत्यादि, ये सारे हमारे पुल्लिंग में आते हैं। उसके बाद कुछ उदाहरण मैं आपको यहाँ पे स्त्रीलिंग के दूंगी, जैसे भाषाओं के नाम हिंदी, अंग्रेजी, रूसी, जापानी, ये सारे हमारे स्त्रीलिंग में आएंगे। नदियों के नाम गंगा, यमुना, सरस्वती, ये सारे हमारे नाम जो हैं स्त्रीलिंग में आएंगे। बोलियों के नाम हिंदी, भोजपुरी, मैथिली, अवधी, ब्रज भाषा, ये सारे हमारे नाम स्त्रीलिंग में आएंगे। जिन शब्दों में अंत में आ आता है ऐसे शब्द ज़्यादातर पुल्लिंग में ही जोड़े जाते हैं, अधिकांशतः पुल्लिंग में ही प्रयुक्त किए जाते हैं। जैसे आग के शब्द लोटा, पिता, जूता, कटोरा, लोहा, मोटा आदि, ये सारे पुल्लिंग हैं। अब आ का दूसरा शब्द आता है छात्रा, माता, माला, कथा, शाखा, लता, ये सारे शब्द स्त्रीलिंग के हैं। आओ, आओ वाले शब्द जो होते हैं जैसे चढ़ाव, बढ़ाव आदि, बुढ़ापा, पुजापा आदि, बचपन, पागलपन, गायक, बालक, नायक। का से जिसके लास्ट में आखिर में का आए वो भी आपके स्त्रीलिंग या पुल्लिंग में आ सकते हैं। तत्व, मनुष्य तत्व, पशु तत्व और महत्व।
आज की कक्षा में आपको लिंग के बारे में जानकारी दी गई। लिंग के कुछ उदाहरण मैं आपको कल भी दूंगी। उन उदाहरणों को अच्छी तरह से समझिए और अपनी लिखित पुस्तिका पर लिखने का अभ्यास भी कीजिएगा।